बताइए कि बिहार में जमीन सर्वे हो रहा है, कुछ इसके बारे में जानकारी है?
हम्म। अभी जानकारी एक दो दिन पहले ही हुआ है।
अच्छा, सबका कागज है?
अब सबका कागज़ तो नहीं है, बहुत सारा ज़मीन ऐसे है जो हम लोग अपने कब्ज़े में हैं, हम लोग उसमें अपना जुताई कर रहे हैं। अब इसके लिए क्या तरीका हो सकता है, सरकार क्या निकालेगी, कैसे होगा, कुछ समझ नहीं आ रहा। बहुत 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 ज़्यादा डर है।
मन में डर है थोड़ा बहुत? ये सब खतियान उतियान है आपका?
हाँ, खतियान और कागज़ तो है, दस्तावेज़ और खतियान है। सरकार चाहती जो रसीद कटवाओ, नहीं तो नीलाम करेंगे, ये करेंगे, जैसे ज़मींदारी प्रथा में।
कोशिश तो पूरी रहेगी, इतना तो आना जाना आसान नहीं है। इसके लिए गवर्नमेंट को दो चार छः महीने टाइम देना चाहिए।
लैंड सर्वेक्षण का जो कार्यक्रम नीतीश जी लेके आए हैं वो कैसे हम लोग पूरा कर पाएंगे? आपके पास ना कानून का राज है बिहार में।
अब हमारे बाप दादा थे जैसे उनसे बदल लिए, पहले तो बदले नहीं होता था।
हाँ। आप अकेले दिल्ली में रहते हैं और बाकी परिवार गांव पे रहते हैं आपके?
हाँ, पापा गाँव पे रहते हैं।
तो उन लोगों के पास कागज उगज है खेत खलियान का?
वही है, कुछ खेतों का है, बाकी जो आपसे पहले भी डिस्कस हुआ है कि जिसका कागज़ ही नहीं है, घर में चोरी हुआ, कागज़ चोरी हो गए।
हाँ। नमस्कार, आप देख रहे हैं Live Cities, मैं हूं आपके साथ सौरभ राज। इस वक्त मैं दिल्ली के सटे गाजियाबाद में हूं और मेरे साथ जो लोग हैं ये लोग बिहार के ही रहने वाले हैं। इन लोगों से आज बात करेंगे कि जो बिहार में ज़मीन सर्वे हो रहा है, क्या इन लोगों को ज़मीन सर्वे के बारे में जानकारी है और क्या इन लोगों के मन में कुछ डर भी है ज़मीन सर्वे को लेकर के, क्योंकि बिहार में काफ़ी ज़्यादा इसके ऊपर हाय तौबा मचा हुआ है। काफ़ी ज़्यादा ज़्यादा लोग डरे हुए भी हैं कि किसका ज़मीन छीन लिया जाएगा, किसको ज़मीन फिर से वापस मिल जाएगी। इन लोगों से बात करेंगे क्योंकि ये लोग बिहार के रहने वाले हैं, लेकिन ये लोग अपने घर परिवार को छोड़ करके बाहर में अपने काम को लेकर के कमाने के लिए, धंधे के लिए ये लोग रहते हैं। इन लोगों से बात करेंगे। आपका क्या नाम हुआ भाई साहब?
मेरा नाम गौतम कुमार है और हम यहीं गाज़ियाबाद में ही रहते हैं और हमारा छपरा में पड़ता है।
गौतम जी। अच्छा, आपका कहाँ घर हुआ? छपरा घर हुआ।
हाँ, छपरा में पड़ता है।
ये बताइए कि बिहार में जमीन सर्वे हो रहा है, कुछ इसके बारे में जानकारी है?
हम्म। अभी जानकारी एक दो दिन पहले ही हुआ है और हमारे यहाँ अट्ठाईस तारीख को शायद ग्राम सभा लगने वाली है।
अच्छा,
तो ज़्यादा कुछ तो जानकारी है नहीं, लेकिन पता है चला है कि कुछ
कहा जा रहा है कि कागज तैयार रखना है एक एक खेत का, जहां जहां पे आपका खेत है सबका कागज रखना होगा। सबका कागज है?
सबका कागज़ तो नहीं है, बहुत सारा ज़मीन ऐसे है जो हम लोग अपने कब्ज़े में हैं, हम लोग उसमें अपना जुताई कर रहे हैं, लेकिन पेपर तो है नहीं उसका। अब इसके लिए क्या तरीका हो सकता है, सरकार क्या निकालेगी, कैसे होगा, कुछ समझ नहीं आ रहा। बहुत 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 ज़्यादा डर है।
मन में डर है थोड़ा बहुत? आपका भी घर वो आप बिहार हुआ?
हाँ, बिहार में ही है।
आप लोग तो शुरू से जगह जमीन खेत खलियान को देखते आ रहे हैं, बिहार में जमीन सर्वे हो रहा है,
हाँ हाँ। हाँ, सुनने में तो आ रहा है।
डर है थोड़ा बहुत?
हाँ, डर बहुत बहुत डर है जी, क्या हो जाएगा। ज़मीन तो बहुत है।
ये सब खतियान उतियान है आपका?
हाँ, खतियान और कागज़ तो है, दस्तावेज और खतियान है, सबका खतियान है।
सबका खतियान है, जमाबंदी ये सब सब कुछ,
अब ये पता नहीं है जमाबंदी क्या है, कैसे है।
रसीद उसीद कटाए हुए हैं।
पिछले सत्तर के दशक में तो कटा है, इधर नहीं कटा।
सत्तर के दशक और यहाँ दो हजार चौबीस आ गया।
इतना लंबा।
बीच में हम लोग आ गए, सब ऐसे रह गया।
वही तो।
सरकार भी इसकी चेष्टा नहीं की जो रसीद कटवाओ। सरकार चाहती जो रसीद कटवाओ, नहीं तो नीलाम करेंगे, ये करेंगे, जैसे जमींदारी प्रथा में तो डर से लोग कटवाते। हम लोग आ गए यहाँ, चलो भैया जो चल रहा है चलने दो।
आप गाजियाबाद में ही रहते हैं, दिल्ली में ही, तो जाइएगा अपना जमीन अपना खेत खलियान देखने जाइएगा,
हाँ, गाजियाबाद में ही रहते हैं। जब हाँ, ये तो जाएंगे, जब खबर आएगा कि कुछ हो रहा है तो जाना ही पड़ेगा।
अपना खेत बचाने जाइएगा,
हम्म हम्म।
ये तो बचाने तो जाना ही पड़ेगा।
जाइएगा आप भी।
कोशिश तो पूरी रहेगी, इतना तो आना जाना आसान नहीं है। इसके लिए गवर्नमेंट को दो चार छः महीने टाइम देना चाहिए, सूचित करिए कि हाँ छः महीने के अंदर इस डिस्ट्रिक्ट में होगा, फिर छः महीने के इस डिस्ट्रिक्ट होगा।
हाँ, नहीं तो ट्रेन का टिकट ही नहीं मिलेगा।
तो
हाँ ये भी
अच्छा, ट्रेन का टिकट ही नहीं मिलेगा,
टिकट ही नहीं मिलेगा।
ये भी समस्या है ना।
ये भी एक समस्या है।
हाँ जी बिल्कुल
हाँ,
ये भी बहुत बड़ी समस्या है टिकट का।
बिल्कुल समस्या है क्योंकि
ऐसा है, चार महीना पहले
अब पहले तो
एक
से एक घंटा लेट हो गया ना तो आपको पूरे फुल मिलेगी,
हाँ,
टिकट है ही नहीं
हाँ,
कंफर्म मिलेगा नहीं।
तो
वेटिंग वेटिंग भी
वेटिंग खत्म कर दिया, वेटिंग
जाएंगे कैसे?
एक दिन के बाद तो वेटिंग ही खत्म हो जाती है,
खत्म
अच्छा।
ये चार महीना पहले आप लोग को ट्रेन का टिकट कटवाना पड़ता है
खत्म कर दिया
हाँ
कंफर्म सीट के
कटवाना पड़ता है।
हाँ जी हाँ
लिए।
हाँ
तब तब
जी हाँ जी हाँ जी हाँ जी
हाँ,
कंफर्म सीट
ये प्रॉब्लम है।
सबसे मेन प्रॉब्लम यही है,
नहीं तो बिहार के गाड़ी में तो जा ही नहीं सकते
और अस्सी परसेंट लोग
जा ही नहीं सकते।
बिना कंफर्म सीट के।
बाहर हैं बिहार से।
ये बिहार से
अस्सी परसेंट मेरे घर गांव में तो ऐसा कोई घर
नब्बे परसेंट।
बाबा बोल रहे हैं नब्बे परसेंट, आप
नहीं है। बिल्कुल होंगे बिल्कुल होंगे।
हाँ, तो हमारे घर का कोई है नहीं,
गांव में
आप लोग सब बाहर हैं।
बत्तीस परिवार है, सब बाहर है।
सब बाहर।
माया ऐसा है जी।
आपके घर में बत्तीस परिवार
ऐसे ही है।
हम्म।
और बत्तीस के बत्तीस बाहर,
हाँ जी। बाहर हैं बिल्कुल।
बाहर एक आदमी हमारे भाई रहते हैं बस।
तो ये सीओ अमीन ये सब तो ब्लॉक का चक्कर लगाना पड़ेगा, इसका मतलब
बहुत डर बना हुआ है कि क्या होगा आगे, कुछ समझ नहीं आ रहा।
बहुत बहुत चक्कर लगाना पड़ेगा।
डर बना हुआ है। कितना बीघा जमीन है गांव में?
बिल्कुल। हमारा अपना, हमें तो ज़्यादा हमारा गांव जो है बिल्कुल वो वाला जोत वाला ज़मीन है, मतलब वो नहीं है हमारे यहाँ नदी वगैरह नहीं है, तो भी हमारा लगभग सात आठ बीघा के आसपास ज़मीन है।
अच्छा। अच्छा, तो डर बना हुआ है।
और हाँ डर बना हुआ है कि कुछ ऐसा भी है जैसे ज़िले में है, ज़िले की ज़मीन है, उसमें क्या है कि तीन तीन चार चार लोगों ने वो ज़मीन की रजिस्ट्री करा रखी है, ऐसा कांड हुआ है।
हम्म,
और हाँ खूब हुआ है, आपको तो पता है।
छपरा में एक जमीन का दो दो तीन तीन रजिस्ट्री।
हाँ कागज़ भी है इन्हीं का।
रजिस्ट्री है, हम लोगों का नया लिखवाया हुआ ज़मीन है, दस साल पुराना, बारह साल पुराना, और उस रजिस्ट्री उस प्लॉट में मतलब जहाँ हम ज़मीन लिए हैं, बगल के प्लॉट को पता लगता है कि जाए गया वो बनाने के लिए, तो दूसरा उसका मालिकाना हक जमाने आ गया कि ये तो हमारा रजिस्ट्री
हम्म,
सबके पास है रसीद कटा हुआ है बिहार में, ये भी बहुत बड़ा कांड
है। ऐसा भी
ये बहुत सवाल
हुआ है।
केस हुआ है।
है।
आपने कैसे कर दिया दो दो तीन तीन रजिस्ट्री?
चलिए, कहानी लोगों के
सैंतीस बरस तो ऐसा राज रहा, सैंतीस बरस जो कोई देख रेख कुछ नहीं, कानून अंधे रह गई।
कुछ नहीं हुआ।
अब हो रहा है
नहीं
और
तो क्या होगा।
एक और देखिए, एक पर एक शुरू करना ये गवर्नमेंट की पॉलिसी ठीक नहीं है।
हम्म, हम्म।
हर ग्राम पंचायत हो, वहाँ उनको छः महीने का टाइम दिया जाए उस गांव में कम से कम छः महीना
साल भर का
हाँ साल भर।
कि आप करिए अपना कागज़ पत्तर देखिए जहाँ तक संभव हो, क्योंकि
टाइम दिया जाए और प्लस जो
हम्म, हम्म।
अधिकांश लोग बाहर रहते हैं, कोई शौक से नहीं है, ये हमारी मजबूरी है कि हम बाहर हैं।
BiharSarkar को
हम तो शौक से नहीं आए
कोई
बाहर जो रहते हैं,
ना, ये तब हम तो मजबूर मजबूरी में बाहर हैं, कोई शौक से तो है नहीं।
रोजगार दिया नहीं, हम लोग बाहर आ गए। रोजगार कोई होता तो हम लोग मजबूरी में यहाँ आ गए।
पेट की समस्या है, समस्या है, हाँ हाँ पेट के लिए आए, हाँ पेट के लिए गांव छोड़े हैं, कोई शौक से
मजबूरी में पेट के समस्या के लिए, पेट के लिए आ गए बाहर।
इनके पास तो ज़मीन है
नहीं छोड़े हैं।
बाहर
जिसका कागज़ ही नहीं है, कई लोगों के पास ऐसा भी है, इनके पास
हाँ
बाहर जो रहते हैं उनको
है।
हाँ।
BiharSarkar को चाहिए कि वहाँ जहाँ जो रहता है उसी सिटी में कैंप लगाया जाए और उसकी व्यवस्था वहीं किया जाए ताकि लोग इस समस्या से अपना समाधान निकाल सकें, आने जाने से बचें।
यह हकीकत है कि बिहार के बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो कमाने के लिए या और भी दूसरे काम के लिए अपने घर से बाहर रहते हैं, बड़े-बड़े शहरों में, महानगरों में परिवार के साथ रहते हैं। आपको भी डर लग रहा है क्या?
अ, बिल्कुल अ, सौरभ, अ, देखो मैं एक युवा हूँ और मेरी इसमें दो तरह की राय है।
कागज तो हमारे घर बाकी ये है कि रसीद वसीद कटा ही नहीं।
पहला जो सभी से आपने सुना कि भाई ठीक है हमारे पास पुराने कागज़ हैं, नए कागज़ का क्या होगा, बिल्कुल सोचने वाली बात है। तो मैं चाहता हूँ कि देखिए जो LandSurvey का विषय है, अगर आप देखेंगे जो, अ, जो और भी राज्य हैं, जो विकसित राज्य हैं, अगर हम उसकी बात करें तो वहाँ जो लैंड है वो बिल्कुल क्लियर है उन लोगों का, वहाँ कोई भूमि विवाद नहीं। हमारे बिहार में क्या है कि इतने तरह के भूमि विवाद हैं कि रोज़ हत्याएं हो रही हैं, रोज़ मर्डर हो रहे हैं, कानूनी रूप से कोई बहुत सक्षम हम लोग हैं नहीं वहाँ पर। तो मुझे ये जानना है क्या सरकार इस चीज़ को लेकर के वहाँ के लोगों को कैसे अपने कॉन्फिडेंस में लेती है कि हम ये जो सर्वे करा रहे हैं इसके साथ गलत ना हो, क्या अधिकारी गलत ना करें, इस इसके बारे में कौन बताएगा उनको? अगर ये जो सर्वे करा रहे हैं ये लोग, इस विषय में सरकार को मतलब वहाँ के लोगों को पहले जागरूक करना चाहिए। क्योंकि अ, मैं देखिए मैं युवा हूँ और मैं जॉब के लिए दि- अ, बिहार से बाहर दिल्ली आ गया, तो मुझे भी ज़मीन के बारे में इतनी चीज़ों का नहीं पता, कागज़ के बारे में। मुझे भी किसी ने व्हाट्सएप पे भेजा मेरे गांव से, मैंने देखा। जब से मैं कई लोगों से बात कर चुका हूँ कि आखिर इसमें क्या है, तो मुझे किसी ने बताया कि पहले ग्राम सभा लगेगी, उसमें अधिकारी आएंगे और अधिकारी के द्वारा बताया जाएगा कि अभी हमें क्या-क्या कागज़ चाहिए। लेकिन जब मैं सुनता हूँ कि बहुत लोग गए हैं जो यहाँ से वो ब्लॉक के ही चक्कर लगा रहे हैं कागज़ बनवाने में, तो हमारे पास पहली तो बात यह है कि हमारे पास पहले व्यवस्थाएं नहीं है। हम इस व्यवस्था के हिसाब से किस तरह से ये LandSurvey का जो कार्यक्रम नीतीश जी लेके आए हैं वो कैसे हम लोग पूरा कर पाएंगे? आपके पास ना कानून का राज है बिहार में, अगर लोगों की हत्याएं हो, लोगों, लोगों को मारा जाए, विवाद हो गांव में, उसको कैसे ये रोक पाएंगे?
तो पहले सरकार को चाहिए कि ठीक है, पहले वहाँ के लोगों को जागरूक करें कि आखिर ये लैंड सर्वेक्षण है क्या। जो अधिकारी इस चीज़ में लगाए गए हैं वो अधिकारियों की पहले जांच हो, क्या वो भ्रष्ट तो नहीं है, क्या इसमें भ्रष्टाचार नहीं होगा।
ये भी डर है कि जो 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 जमीन सर्वे करेंगे।
बिल्कुल है, बिल्कुल बिल्कुल होना है, बिल्कुल होना है। देखिए बिहार का तो इतिहास रहा है, आप तो जानते ही हैं बिहार में किस तरह के आ, कि, कितना भ्रष्टाचार है, चरम पे है। भाई जो अधिकारी इसमें लगाए गए हैं, जिन अधिकारियों की लिस्ट दी गई है, अगर वो भ्रष्टाचार करते पाए जाते हैं तो उनके विषय में क्या करेगी सरकार? क्या इसका कोई रूपरेखा है सरकार के पास? नहीं है। तो मैं चाहता हूं कि देखिए लैंड सर्वेक्षण होना चाहिए, अगर राज्य को विकसित करना है तो सर्वेक्षण भी होना चाहिए, लोगों की जो ज़मीन है उसका बिल्कुल क्लियर कागजात होने चाहिए, ताकि आगे हम किसी को वो लैंड लीज पे भी दे सकते हैं, वो लैंड को बेच भी सकते हैं। क्योंकि बहुत लोग ऐसे हैं जिनके पास आ, किसी ना किसी कारण के लिए, परिवार चलाने के लिए, परिवार में बच्चे हैं उनकी शादी करने के लिए, पढ़ाने के लिए भूमि को बेचना पड़ता है। तो हमारे पास लैंड सर्वेक्षण का जो सरकार का योजना है, मैं इसकी बुराई नहीं कर रहा हूँ, बिल्कुल ठीक है, लेकिन इसका एक और पहलू है, उसके बारे में भी विचार करना चाहिए, क्योंकि बिहार में ज़्यादातर विवादी भूमि का है। आप देख रहे हैं, आप खुद पत्रकार हैं, आप रोज़ ग्राउंड लेवल पे आप रिपोर्टिंग करते हैं, आपको पता होगा कितना विवाद है भूमि का। रोज़ हत्याएं हो रही हैं, रोज़ मर्डर हो रहा है, भाई लोग रोज़ कोर्ट कचहरी में चक्कर लगा रहे हैं। हम लोग तो यार, मैं तो युवा हूँ, मुझे तो ज़मीन का कुछ पता भी नहीं है। मैं तो अपने पूर्वजों से पूछूंगा कि भाई क्या है लैंड, कैसे है, क्या नहीं है। अब हमारे जो कागजात हैं वो तो हमारे पुराने ज़माने के जो चलते आ रहे हैं वही है ना। अब इसको कैसे इसको कैसे आगे किया जाएगा, क्या इसका प्रक्रिया है, पहले तो हमें वही बताए ना सरकार।
जी वही बताना पड़ेगा। आपको भी डर लग रहा है क्या भाई जी?
हाँ बिल्कुल डर लग रहा है।
क्यों डर लग रहा है? सब कागज उगज नहीं बनाए हुए हैं क्या?
नहीं कागज़ है, लेकिन बहुत सी ऐसी ज़मीन होती है ना जैसे उसका पेपर नहीं है। अब हमारे बाप दादा थे, जैसे उनसे बदल लिए, पहले तो बदले नहीं होता था, उसका कोई पेपर नहीं बनता था।
हाँ। हाँ।
तो बदलैन ज़मीन का पेपर कहाँ से देंगे? वो वो मर गए, हमारे बाप दादा मर गए, अब कोई वो तो है नहीं। अब हम हैं, हम किससे पूछेंगे किससे बदला गया ज़मीन ही।
अच्छा, ये समस्या है, बदलैन वाला समस्या है, जो जो
दूसरा,
पुश्तैनी
पहले के समय में बदलैन होता था, जो दूर का
हाँ हाँ,
पुश्तैनी संपत्ति जो
जमीन है आप ले लिए, नजदीक वाला हमको दे दीजिए,
वो तो मौखिक, हाँ हाँ, मौखिक मौखिक बदलन हुआ पहले, वो तो हुआ नहीं है पुश्तैनी ज़मीन का।
उसका तो कागज मिलेगा नहीं।
नहीं नहीं, उसका कागज़ नहीं मिलेगा। दूसरा, सरकार की मंशा वैसे भी क्लियर नहीं है। अभी इन्होंने जातीय जनगणना कराई तुरंत पीछे अभी, और तुरंत ये सर्वे, तो पहले ये तो बताएं सर्वे हो किस लिए रहा है ये।
हम्म हम्म हम्म। अच्छा, ये भी एक समस्या है कि हाल ही में जातीय जनगणना हुआ, फिर जमीन सर्वे हो रहा है, तो ये डर है मन में।
हाँ हाँ, बिल्कुल डर है। उसमें आया तो था कि सारी ज़मीन फॉरवर्ड क्लास के पास ही क्यों है, ज़मीन का हिस्सा काफ़ी हिस्सा तो भूमिहार राजपूतों के पास ही है ना। तो सरकार बिल्कुल डर है।
तो ये डर है, ये डर है आप लोगों को।
हाँ।
आप अकेले दिल्ली में रहते हैं और बाकी परिवार गांव पे रहते हैं आपके?
हाँ, पापा गाँव पे ही रहते हैं।
तो उन लोगों के पास कागज उगज है खेत खलियान का?
वही है, कुछ खेतों का है, बाकी जो आपसे पहले भी डिस्कस हुआ है कि जिसका कागज़ ही नहीं है, घर में चोरी हुआ, कागज़ चोरी हो गए, कभी घर में आग लगा, कुछ कागजात जल गए हैं, तो उसका फिर सरकार के पास हम कैसे अपने आप को प्रूफ कर पाएंगे कि हमारे ही ज़मीन है।
हाँ।
बाकी हम इसके सपोर्ट में भी ऐसा नहीं है क्योंकि सबका ऑनलाइन फिर हो जाएगा तो हमें भी ईजी होगा, आगे हम कुछ काम करना चाहेंगे तो, क्योंकि अब हमें भी जानकारी हो जाएगी कि हाँ यही हमारा खेत है, ये हमें कुछ करना ही नहीं है।
लेकिन कुछ खेत का मतलब कागज ही नहीं है, तो वो डर सता रहा है।
वो डर सता रहा है। और बाकी जो अंकल जी लोग वगैरह बोले थे कि जो बदलाइन हुआ है कि पिछले ज़माने बाबा जी पूर्वज लोग कर लिए कि हाँ यहाँ का बदलाव यहाँ ले लिए, फिर उसको भी हम कैसे अपने आप को प्रूफ करेंगे, क्योंकि अब वो लोग तो मर गए, अब उन लोगों को बेटों के सामने भी प्रूफ करना पड़ गया कि हमारी ही ज़मीन है, आपकी वहाँ पे थी।
हाँ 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 हाँ। हम्म।
तो ये सारी चीज़ों को लेकर के डर सता रहे हैं बहुत बहुत।
ये सब लड़ाई का भी एक झगड़ा केंद्र बन सकता है। जो ये बदलैन का जो सिस्टम रहा है अपने यहाँ पूर्वजों के समय से, परबाबा के समय से, इनका ज़मीन यहाँ पे जोत लिया गया, उनका ज़मीन वहाँ पे, मौखिक बंटवारा जिसे पहले कहते थे, वो भी एक समस्या होगी।
जी बिल्कुल आप ठीक कह रहे हैं, वो तो एक बहुत बड़ी समस्या है इसके अंदर। जो पूर्वजों ने आपस में लड़ाई ना हो इसके लिए कुछ ज़मीनों का म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग से बंटवारा कर लिया कि ये मेरे घर के पास है, ये आपकी ज़मीन है, ये मुझे दे दीजिए, वो ज़मीन आपके घर के पास मेरी ज़मीन है, वो आप ले लीजिए।
हम्म। हम्म। हम्म।
मौखिक बंटवारा हुआ, उसका कोई दस्तावेज़ कोई हुआ नहीं। आज भी जब दस्तावेज़ चेक करेंगे तो वो ज-, उनके पास जो ज़मीन है वो हमारे में दिखेगा, जो हमारे पास ज़मीन है वो उनमें दिखेगा।
हम्म।
ये बहुत बड़ा एक कारण है। सरकार को चाहिए, देखिए इसके, इसके पॉजिटिव पहलू भी हैं, लेकिन नेगेटिव पहलू ये है कि पहले जो थोड़ा समय मिले कि जो भी बहुत सारी चीज़ें क्या हैं कि जो पूर्वज हमारे, जैसे मैं अपनी ही बात करूं तो जो हमारे गांव में ज़मीनों को समझते थे वो लोग रहे नहीं, हम लोग गांव से दूर आ गए, तो हमको भी समझने का टाइम मिले उसको क्या है, उसको कहाँ पे हमारी ज़मीनें स्टेबल हैं, किस तरीके से वो सर्वे नंबर, खाता नंबर, उसको ज़रा हम भी ज़रा इसको, इसको समझें और उसके बारीकियों को समझें, उसके बाद चीज़ें ये इम्प्लीमेंट हो तो ज़्यादा ठीक रहेगा।
हम्म। हम्म।
और जो ये बदलेन की एक समस्या है, ये लगभग लगभग आपको हर एक घर में, हर एक गांव में आपको मिलेगी, बड़े तादाद में मिलेगी। कभी-कभी क्या होता है कि रोड पे की ज़मीन आज के डेट में कहीं बदलेन हुआ वो महंगी हो गई, महंगी हो गई, वो भी एक समस्या।
महंगी हो गई है, वो भी एक समस्या है।
और मेरे पास ज़मीन है वो सस्ती है, मैं ज-, जब मेरे दादाजी ने उनको दिया, लेकिन मेरे मुझे लगा कि भाई मेरी उनकी दी हुई ज़मीन अभी दो लाख रुपए कट्ठा है, मेरी दी हुई ज़मीन उनके पास बीस लाख रुपए कट्ठा हो गई, तो लोभ बढ़ गया, क्यों ना मैं उस ज़मीन पर दावा करूं।
हम्म। हम्म। तो फिर लोभ बढ़ जा रहा है। हाँ हाँ, तो ये एक समस्या है।
ये एक बहुत बड़ी समस्या है। बिल्कुल।
ये सब चीज़ें गांव घर में होती है, तो कुछ गांव घर से जानकारी आ रही है, खबर मिल रही है कुछ?
जानकारी तो अभी विशेष कुछ नहीं है, यही है कि बस सर्वे होने वाला है। अब हमें सारे प्रूफ करने पड़ेंगे, हमारे ज़मीन कौन कौन से है। जैसे हमारे पिताजी गांव में रहते हैं तो उन्होंने फ़ोन करके बताया था कि सर्वे स्टार्ट होने वाला है, अब हमें सारी ज़मीनों का रसीद वगैरह सब खोजना पड़ेगा, जो भी दस्तावेज़ है खोजना पड़ेगा। तो जो दस्तावेज़ है हमारे बाबा परबाबा के नाम से, उसमें तो चलिए कोई समस्या नहीं है, लेकिन वही है जो भाई साहब ने बोला था कि बदलने वाली समस्या। और
या कुछ लोग तो गांव में गरमजरुआ पे बाबा घरों बना लेते हैं, वो भी एक समस्या हो सकती है।
घर बनाए हुए हैं बहुत सारे लोग, समस्या है कि दिल्ली में है, तो उसका हम कैसे प्रूफ करेंगे कि ये हमारा घर है, हमारा ज़मीन है।
और घर बना करके दिल्ली है,
ये बहुत बड़ी एक झगड़ा का मतलब जो खेती है ना, ये उपजाया जा रहा है,
अच्छा, झगड़ा की खेती उपजाया जा रहा है इस सर्वे से।
उपजाया जा रहा है ये सर्वे से। सर्वे होना बहुत अच्छी बात है, बढ़िया है, विकास के लिए ये अच्छी चीज़ है, लेकिन जो जो समस्याएं इसमें आने वाली हैं, वो जो दस आठ पॉइंट जो निकल के आ रहा है, उसके समाधान के बारे में पहले सरकार को सोचना चाहिए और उसका निवारण कैसे करेंगे वो पब्लिक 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 को बताना चाहिए कि आपके पास ये समस्याएं हैं तो ये काम करिए ताकि आगे कोई प्रॉब्लम ना हो।
हम्म हम्म प्रॉब्लम ना हो, समय देना चाहिए सरकार को, नहीं
और इसके लिए समय देना चाहिए, समय देना चाहिए।
समय तो मिले तभी तो दुरुस्त होगा कागज़।
समय चाहिए कागज को दुरुस्त करने के लिए। तो ये देखिए कि दिल्ली से सटे गाजियाबाद में रहने वाले बिहार के लोगों ने ज़मीन सर्वे को लेकर के अपनी बातों को रखी है। इन लोगों की अपनी कह सकते हैं कि समस्या है, इन लोगों के मन में थोड़ी बहुत डर भी है। अब देखना होगा कि जब ज़मीन सर्वे होगा बिहार में तो कैसे आम लोग जो घर से बाहर हैं, बिहार से बाहर हैं, उन लोगों का समस्या का समाधान होता है। दिल्ली से सौरभ राज, Live Cities.